सब्सक्राइब कीजिए Internet tips यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskaar Dosto, Internet tips की एक और नई वीडियो में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपने PayTm Payment Bank की मनी को अपने रियली पर्सनल बैंक अकाउंट में किस तरह से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वक्त ना गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ओपन करते हैं अपने स्मार्टफोन में अपने पेटीएम को। तो आप देख सकते हैं मैंने जो है पेटीएम को ओपन कर लिया है। अब सिंपली आपको यहाँ पे बैंक वाले ऑप्शंस को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप बैंक वाले ऑप्शंस पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको अपना डेबिट कार्ड जो है देखने को मिल जाएगा और आपको यहाँ पे नीचे मिल जाएगा आपका बैंक अकाउंट नंबर और आपका I F S C code. तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक हज़ार नौ सौ पैंतालीस पॉइंट उन्नीस पैसे जो है यहाँ पे पड़े हुए हैं। तो मुझे जो है अपना यहाँ से बैलेंस अपने पर्सनल बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएगा पेटीएम वॉलेट, सेविंग अकाउंट। तो यहाँ से आप सेविंग अकाउंट को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही आप यहाँ से सेविंग अकाउंट को सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे मनी ट्रांसफ़र का ऑप्शंस मिल जाता है। आप यहाँ पे मनी ट्रांसफ़र वाले ऑप्शंस पे सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल जाएगा अपना अकाउंट नंबर टाइप करने का। तो सिंपली आप यहाँ पे जो है अकाउंट नंबर टाइप कर लेंगे। मैं वीडियो को स्किप करके यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर टाइप कर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे टाइप कर लिया है। अब मुझे यहाँ पे I F S C code जो है अपनी बैंक का डालना होगा, तो मैं I F S C code भी यहाँ पे डाल देता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पे I F S C code भी डाल दिया। अब मुझे यहाँ पे अकाउंट होल्डर नेम भी डालना होगा, तो जल्दी से मैं यहाँ पे अकाउंट होल्डर नेम भी टाइप कर लेता हूँ। अब आपको सिंपली यहाँ पे प्रोसीड के बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप प्रोसीड के बटन पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे अपना अमाउंट जो है वो टाइप करना होगा। तो मैं यहाँ पे एक हज़ार नौ सौ रुपये जो है वो टाइप कर लेता हूँ। और नीचे आप यहाँ पे देख रहे होंगे H D F C bank जहाँ पे एल टी डी लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ से आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। आप इस बैलेंस को यहाँ से PayTm Payment Bank से ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप यहीं पे सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे प्रोसीड के बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो एक पेज आपके सामने यहाँ पे निकल के आ जाएगा। आपको कंफर्म मनी ट्रांसफर वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वहां पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे एक कोड डालना होगा जो आपने पहले से बनाकर रखा होगा। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे कोड डाल देता हूँ।
तो दोस्तों कोड डालने के बाद ये इस तरह से सक्सेसफुल हो जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी ट्रांजैक्शन जो है सक्सेसफुल हो चुकी है और हमारे पास जो है मैसेज भी आ चुका है। तो दोस्तों आप जो है अपने Paytm bank से इस तरह से अपने रियली पर्सनल बैंक अकाउंट में अपने बैलेंस को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आगे भी इस प्रकार की वीडियो अपने मोबाइल पर सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ओपन कर लीजिए ताकि हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंच सके और आप हमारी वीडियो को मिस ना कर पाएँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अपने चैनल की अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।